बॉड बॉर्णिंग तूड इस अधरीश नमार फॉम क्रिशना पॉबिक स्कूल अन इस वीडियो वी श्यल्टिस्टेशिंग अगर निवस इस्टेम की बात करते हैं तो नर्वस इस्टेम क्या होता है कि हमारी बॉडी में होने वाले जितने भी आक्शन्स हैं फंक्शन्स है उन सबको कंट्रोल करने का काम हमारे नर्वस सिस्टेम करता है अब यह नर्वस सिस्टेम तीन चीज़ों से मिलके बना होता है जिसमें आता है हमारा ब्रेइन स्पाइनल कॉड और नर्वस ब्रेइन मतलब जो हमारा माइंड होता है उपर वाला पॉश्चन और स्पाइनल उनके बिलकुल central holes जो होते हैं मैंने आपको बताया तो जो वर्टेब्रास के बीच में holes होते हैं उनके उनके उनसे पास होते हुए एक कॉड होती है उसे spinal cord करते हैं और हमारी nerves चीक है तो हमारे sense organs जो भी information बहार से receive करते हैं देखते हैं या हमारी surroundings उने मिलती है वो हमारी spinal cord के थो बेन तक जाती है और फिर spinal cord और बेन जो होता है वो दोनों respond करते हैं किसी भी information के बारे में हमारे sense organ को कि हमें आगे activity क्या करने है तो इन सब चीजों से मिलके हमारा पुरा nervous system बनता है और ये ऐसे ही act करता है अब अगर हम अपनी longest cell की बात करें तो वो क्या होता है neuron होता है जो हमारी nerves के साथ connected होता है nerves के dal के साथ connected करके पुरा nervous system करता है ठीक है जो सब से smallest unit होती है हमारे nervous system की होता है neuron जुछे हम nerve cell भी कहते है जो nervous system मतलब पूरा का पूरा बनाता है उसको कहते हैं जो ओके तो यहां पर आपको डाग्राम दिया हुआ है देखे जैसे यहां पर नर्वर सिस्टम सबसे उपर वाला पार्ट उसका ब्रेन है दीच में हमारा स्पाइनल कॉर्ड है यह बैक्बोन दिखाई दे रही है एक्छली इस कैसे वर्क करता है कैसे हम चीजों को सोचते हैं कैसे हम कोई भी अक्षिन होता है हमारी बॉड़ी का तो सबसे पहले कर हम ब्रेन को देखे आपके जो बुप में डाग्राम दिया हुआ है पेज निंबर 54 में हुमन ब्रेन का इसमें तीन मेजर पार्ट्स है एक है आपका सेर लिब्रम एक है मेंडिूला और ब्लोंगेंटा और स्मॉल ब्रेन इसमें स्टैरिबलम भी गयाता है तो जो ब्रेन होता है यह सबसे डेलिकेट पॉर्शन होता है हमारी बॉडी का और इसको जो प्रोटेट करने काम कान करता है अभी हमने पिछली चैप्टर बोन जॉइंट इसको प्रोटेट करने काम करता है हमारा स्कल करता है जो हमारी खोप्री होते है बाहर से जो बोन वाला पार्ट बाता है हमारे इसको प्रोटेट करता है और एक लिक्विट स्राउंड करके रखता है हमारे ब्रेन और स्पाइल कॉड को जो एक कुशन की तरह एक करता है कोई भी बहार चे को भी शौक लगेगा तो इंसान की जान भी जा सकती है इसे लिए हमें कहा जाता है कि वाइल ड्राविंग भी शुड आल्वेज वियर हालमेट क्योंकि सर पर चोट लगने से हमारा ब्रेन इफक्ट होगा और इसके वोची से खुछ भी हो सकता है तो जैसा म दो इंसे बड़ा पार्ट होता है हमारे ग्रें और इसे लिए इसले से बिक ब्रेन भी खा जाता है और हमारे ब्रीक क्योंता होता है मतलब एक छतरी की शेफ का होता है और दो हमिस्फेर से मिलके बना होता है मतलब अगर आप दो कटोरियों को आपस में मिला दे उस तैप से क्या होता है इसका स्ट्रक्चर होता है और जो लेफ्ट वाला हमिस्फेर होता है मतलब हमारे ब्रेन का जो लेफ्ट वाला पार्ट होत इसे भी चीज़ को सोचने में, समझने में, याद रखने में, क्याकुलेशन करने में, या कंट्रोल करने में हमारे बॉड़ी के डिफिंट पार्ट्स को मतलब बहुते हैं कुछ बच्चे बहुत शार्प माइंड़ होते हैं, इनका ब्रेन बहुत स्मार्ट होता है तो वह स्टेरिब्रम का कमाल होता है, जो भी क्याल्कुलेशन होती है, जो कुछ भी होता है उसके बाद नेक्स आता है हमारे कास सेरिब्लम, जिसे स्मॉल ब्रेन कहा जाता है, जो हमारा पीछे की तरफ होता है तो सेरिब्रम के नीचे की साइड में हमारा स्मॉल ब्रेन होता है जिसे सेरिब्लम कहते हैं, और यह कंट्रोल करता है हमारी बॉड़ी के मस्कुलेर एक्शन को और यह हमारी मस्ल्स को एक साथ काम करने का कौदिनेशन ही, जो रुटेन करता है और जो हमारा बॉडी पूच् के रखता है यह जब हम बैठते हैं उठते हैं लेटते हैं कुछ भी हमारी बॉड़ी का जो भी पूश्चर है जो मेंटेन करता है उसको हम क्या बोलता है स्थे बैठना है जिससे हमारी बॉड़ी क्या रहे ठीक रहे या जब हम चलना है तो हम किरे ना तो उस चीज को मेंटेन करने के काम कौन करता है स्टेरी बैलंग करता है बहुत इंपॉर्डेंट पार्ट है पीछे की तरफ होता है हमारे प्रेम में और इसका प्रोटेक्टिव एरिया पर होता है यहां तक मतलब इसको अच्छे से प्रोटेक्ट नहीं कर पाता इस वज़े से चिक है तो यह रीजन ह हमारे बल-डल करता है अधर नहीं है हमारे कन्ट्रोल चीज़ों के नहीं हमारे सांस और हमारे हर्ट को नहीं करने है तो कि अगर हम सांस नहीं लेंगे सोते वक्त यह हमारा हार्ट बीट नहीं करेगा तो that's quite obvious हमारी जान चली जाएगी तो इसलिए medula का क्या काम होता है कि हमारे जितने भी involuntary functions है जो हमारी control में नहीं है यह उनको क्या रखता है एक्टिवेट रखता है और उनपे एक check रखता है तो अब यहाँ पर देखें इन्होंने एक flow chart बना के समझाया हुआ है कि कैसे nervous system काम करता है तो सबसे पहले stimulus होता है ठीक है मत्तब stimulus कुछ भी हो सकता है जैसे कोई phone की घंटी बजी तो हमारा जो sense organ हमापे क्या है ear है तो ear में हमें आवास सुनाई देगे रिंकी वो message कहां पर जाएगा हमारे spinal cord के पास जाएगा spinal cord से किसके पास जाएगा हमारे brain के पास जाएगा और फिर brain से होता हुँ message फिर दुबारा smile क्योंकि brain का गाम क्या है वो इस message के उपर सोचेगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है जैसे phone की घंटी बज़े तो phone अभी उठाना है हमें या नहीं उठाना है तो वो सब मालो हमारी phone की घंटी बज़ी तो spinal cord message किसके पास लेगे जाएगी हमारे हाथ के पास लेगे जाएगी कि फोन की घंटी बज़ी है उसको उठा लो और उसके बाद फिर क्या होगा response को करेगा हमारा हाथ करेगा हम अपना हाथ लेके जाएगे और phone pick work कर लेंगे और फिर बात क बने जो करता है कि वह मेल करता है कि इस टैप से हमारा मैबा सिस्टम करता है अक्तिविटी करता है Oke Students!? So this is what for today's class and thank you very much for listening me so far